Good morning students, welcome to our channel Maruti Mathematics. I am your teacher Jyan Bhatia. तो आज हम 10 जून के जो है 10 current affairs के क्वेश्चंस करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, निम्न में से किस टायर निर्माता कंपनी ने संदीप महाजन को प्रबंधक निदेशक नियुक्त किया है? तो वो कौन सी टायर निर्माता कंपनी है जिसने जो है संदीप महाजन को प्रबंधक निर्देशक नियुक्त किया है? तो इसके ऑप्शंस है MRF, CEAT tyre, Goodyear India या फिर अपोलो। तो इसका आंसर क्या है? तो इसका आंसर है गुड ईयर इंडिया। क्या कहते हैं, टायर निर्माता कंपनी गुड ईयर इंडिया ने संदीप महाजन को प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है। वे पाँच वर्ष के लिए नियुक्त किए गए हैं। तो उनका जो कार्यकाल है वो पाँच वर्ष के लिए होगा। संदीप महाजन ने सेवानिवृत्ति हुए राजीव आनंद की जगह ली है। तो उन्होंने जो है राजीव आनंद की जगह ली है। उन्होंने अड़तीस साल से अधिक समय तक कंपनी की सेवा की। तो जो राजीव आनंद थे उन्होंने जो है अड़तीस साल तक जो है कंपनी की सेवा की थी। ठीक है, उनकी जगह पर अब संदीप महाजन को नियुक्त किया गया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, दो सौ उनसठ दशमलव दो मिलियन पाउंड की वैल्यू के साथ कौन दुनिया का सबसे महंगा खिलाड़ी बन गया है? तो वो कौन सा सब कौन सा खिलाड़ी है जो दो सौ उनसठ दशमलव दो मिलियन पाउंड के साथ सबसे महंगा खिलाड़ी बन गया है? तो इसके ऑप्शन है Kylian Mbappe, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo या फिर बुंदेसलीगा। तो इसका आंसर क्या है? Kylian Mbappe. तो क्या कहते हैं, दो सौ उनसठ दशमलव दो मिलियन पाउंड की वैल्यू के साथ फ्रांस के पेरिस सेंट जर्मन क्लब के किलियन एम्बाप्पे दुनिया का सबसे महंगा खिलाड़ी बन गया है, जबकि लियोनेल मेसी बाईसवें और यूवेंटस के क्रिस्टियानो रोनाल्डो सत्तरवें स्थान पर है। ठीक है, तो पहले स्थान पर कौन है दुनिया के सबसे महंगे खिलाड़ियों में? Kylian Mbappe. तो ये तो आपको याद रखना ही। और अगर कई बार ये भी पूछ लेता है कि लियोनेल मेसी के कौन से स्थान पर, तो वो बाईसवें है, बाईसवें स्थान पर है। और जो क्रिस्टियानो रोनाल्डो हैं वो सत्तरवें स्थान पर है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत ने पड़ोसी देश नेपाल के कितने जिलों के कुल छप्पन उच्च माध्यमिक विद्यालयों का पुनर्निर्माण करने की घोषणा की है? तो इसके ऑप्शंस हैं तीन जिलों, पाँच जिलों, सात जिलों या फिर दस जिलों। तो इसका आंसर क्या है? सात जिलों। क्या कहते हैं, भारत ने पड़ोसी देश नेपाल के सात जिलों के कुल छप्पन उच्च माध्यमिक विद्यालयों का पुनर्निर्माण करने के लिए एक दशमलव चौरासी अरब रुपए की मदद देने की घोषणा की है, जिसके लिए भारत और नेपाल के बीच सात समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर हुए हैं। तो इसके लिए जो है भारत और नेपाल के बीच जो है सात समझौतों पर जो है हस्ताक्षर हुए हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस कैब सर्विस प्रोवाइडर कंपनी ने कार घंटों के हिसाब से बुक करने के लिए आवरली रेंटलेस सर्विस शुरू की है? तो वो कौन सी कैब सर्विस कंपनी है जिसने कार जो है घंटों के हिसाब से बुक करने के लिए आवरली रेंटलेस सर्विस शुरू की है? तो इसके ऑप्शन है ओला, ऊबर, मेरू या फिर सवारी। तो इसके इसका आंसर क्या है? ऊबर। क्या कहते हैं, cab service provider company Uber ने हाल ही में कार घंटों के हिसाब से बुक करने के लिए आवरली रेंटलेस सर्विस शुरू की है। यह सर्विस ऑन डिमांड पर ट्वेंटी फोर इंटू सेवन उपलब्ध होगी। यह चौबीस घंटे उपलब्ध होगी। यह सर्विस एक सौ उनानवे रुपये घंटे पर प्रति किलोमीटर पैकेज से होगी। जो ये सर्विस होगी एक सौ उनानवे एक सौ उनानवे रुपये घंटे पर प्रति किलोमीटर प्रति दस किलोमीटर पैकेज से। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, ए आर सी आई ने किस बीमारी के इलाज के लिए दुर्लभ धातु आधारित मैग्नेट कैलोरिक सामग्री का निर्माण किया है? तो इसका आंसर ऑप्शंस हैं, तो इसके ऑप्शंस क्या हैं? कोरोना, कैंसर, टीबी या फिर डेंगू। तो इसका आंसर क्या है? कैंसर। क्या कहते हैं, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के स्वायत्त अनुसंधान एवं विकास केंद्र ए आर सी आई ने हाल ही में कैंसर बीमारी के इलाज के लिए दुर्लभ धातु आधारित मैग्नेटोकैलोरिक सामग्री का निर्माण किया है। मैग्नेटोकैलोरिक सामग्री एक ऐसी वस्तु है जिसमें एक चुंबकीय क्षेत्र लगाने या हटाने से वस्तु गर्म या ठंडी हो सकती है। तो इस सामग्री से जो है एक चुंबकीय क्षेत्र लगाने या हटाने से वस्तु को गर्म या ठंडा किया जा सकता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कन्नड़ एक्टर चिरंजीवी सरजा का हाल ही में कितने वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? तो इसके ऑप्शंस हैं बाईस वर्ष, उनतालीस वर्ष, पैंतालीस वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष। तो इसका आंसर क्या है? उनतालीस वर्ष।
क्या कहते हैं, कन्नड़ एक्टर चिरंजीवी सरजा का हाल ही में उनतालीस वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। वे एक्टर ध्रुव सरजा के बड़े भाई थे। साउथ के एक्शन किंग कहे जाने वाले अर्जुन सरजा उनके चाचा हैं और उन्होंने वर्ष 2009 में कन्नड़ फिल्म वायुपुत्र से डेब्यू किया था। ठीक है, तो ये आपको पूछ सकते हैं कि उन्होंने डेब्यू कब किया था, तो उन्होंने डेब्यू किया था 2009 में कन्नड़ फिल्म वायुपुत्र से। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में नॉर्थ कोरिया ने किस देश के साथ सभी कम्युनिकेशन लाइसेंस खत्म कर दिए हैं? तो नॉर्थ कोरिया ने जो है किस देश के साथ सभी कम्युनिकेशन लाइसेंस जो है ख़त्म कर दिए हैं? तो इसके ऑप्शंस हैं ऑस्ट्रेलिया, जापान, चीन या फिर साउथ कोरिया। तो इसका आंसर क्या है? South Korea. तो नॉर्थ कोरिया ने क्या किया, साउथ कोरिया के साथ जो है लाइसेंस ख़त्म कर दिए, सभी कम्युनिकेशन लाइसेंस ख़त्म कर दिए हैं। तो इस क्या कहते हैं, हाल ही में नॉर्थ कोरिया ने साउथ कोरिया के साथ सभी कम्युनिकेशन लाइसेंस ख़त्म कर दिए हैं, साथ ही हॉटलाइन भी बंद कर दी है। इन कम्युनिकेशन लाइसेंस को नॉर्थ और साउथ के संयुक्त संपर्क कार्यालय को बनाए रखने के लिए स्थापित स्थापित किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अरब देशों की दुनिया में किस देश ने अगले 40 दिनों में मंगल ग्रह के लिए अपना पहला मिशन लॉन्च करने की घोष घोषणा की है? तो वो तो इसके ऑप्शंस हैं कतर, ओमान या फिर लैटिन अमेरिका या फिर संयुक्त अरब अमीरात। तो इसका आंसर क्या है? संयुक्त अरब अमीरात। क्या कहते हैं, अरब देशों की दुनिया में संयुक्त अरब अमीरात ने अगले 40 दिनों में मंगल ग्रह के लिए अपना पहला मिशन लॉन्च करने की घोषणा की है, जो कि अरब देशों की दुनिया में यह मिशन लॉन्च करने वाला पहला देश होगा। तो इस संयुक्त अरब अमीरात जो है ऐसा मिशन लॉन्च करने वाला जो है पहला देश होगा। यह मिशन अगले वर्ष फरवरी तक मंगल ग्रह की कक्षा तक पहुंचेगा। तो यह मिशन जो है अगले वर्ष फरवरी तक जो है मंगल ग्रह तक पहुंच जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश के मानव रहित सबमर्सिबल ने महासागर के नीचे विश्व के सबसे गहरे बिंदु तक गोता लगाने का रिकॉर्ड बनाया है? तो इसके ऑप्शंस हैं जापान, चीन, ऑस्ट्रेलिया या फिर ऑस्ट्रिया। और ऑस्ट्रेलिया अलग है और ऑस्ट्रिया अलग है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या है? चीन। क्या कहते हैं, हाल ही में एम चीन के मानव रहित सबमर्सिबल ने महासागर के नीचे विश्व के सबसे गहरे बिंदु तक गोता लगाने का रिकॉर्ड जो है बनाया है। इस सबसे गहरे बिंदु तक गोता लगाने के दौरान नमूने एकत्रित किए गए और भूगर्भीय वातावरण की उच्च गुणवत्ता वाले चित्र भी खींचे गए हैं। तो वहाँ पे जो है जो है उच्च गुणवत्ता वाले वो चित्र भी खींचे गए हैं, तो उनको भी कैमरे जो कैमरे में जो है कैद किया गया है। ठीक है, चलिए आज का आखिरी क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो हमारा आखिरी क्वेश्चन आज का क्या है, निम्न में से किस देश को हाल ही में कोरोना वायरस से मुक्त घोषित किया गया? तो वह कौन सा देश है जिसको हाल ही में जो है कोरोना वायरस से मुक्त देश घोषित कर दिया गया है? तो इसके ऑप्शंस हैं चीन, जापान, अमेरिका या फिर न्यूजीलैंड। तो इसका आंसर क्या है? न्यूजीलैंड। क्या कहते हैं, न्यूजीलैंड देश को हाल ही में कोरोना वायरस से मुक्त घोषित किया गया है। अब न्यूजीलैंड में एक भी सक्रिय मामला नहीं है। तो अभी जो फ़िलहाल है न्यूजीलैंड में कोई भी कोरोना वायरस का मामला नहीं है, वहाँ पे आम ज़िंदगी हो गई है इस टाइम। तो आगे क्या कहते हैं, करीब 50 लाख की आबादी वाले देश न्यूजीलैंड में कोरोना वायरस के ग्यारह सौ चौवंजा मामले थे, जिसमें से 22 की मौत हुई थी। ठीक है, तो इसमें से आपको ये पूछ सकते हैं कि न्यूजीलैंड में जो है कितने केसेस थे। तो न्यूजीलैंड में जो है कोरोना वायरस के ग्यारह सौ चौवंजा केस थे और उनमें से जो है सिर्फ 22 की मौत हुई थी। ठीक है, अभी फ़िलहाल जो सारा कुछ वहाँ पे नॉर्मल हो गया है, तो वहाँ पे आम ज़िंदगी हो गई है। ठीक है, तो चलिए ये थे हमारे आज के 10 जून के 10 current affairs के क्वेश्चंस। तो ध्यान से पढ़ते रहिए और चैनल के साथ बने रहिए, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, और अगर चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें, ताकि हम ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको पहुंचाते रहें। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं हमारी अगली वीडियो के साथ। Thank you.